नमस्कार में बॉबी जाय में आप सभी का स्वागता ये देखते हैं राजिंदी की खास खबर बारा मुला में सेना के गश्टी दल पर आतंकियों का हमला एक आतंकियों ने हमला किया है बारा मुला के रफियबाद इलाके में किये गए इस हमले के बाद सेना के जवानों ने एक आतंकि को मार गिराया दूसरे आतंकि के इलाके में छिपे होने की खबर है उस आतंकि की तलाश में आपरेशन जारी है 32 रास्टियर राइफाल्स की पेट्रोलिंग पार्टे पर आतंकियों ने कल देर रात हमला किया था बताया जा रहा है कि सेना की गश्टी दल पर 2-3 आतंकियों ने हमला किया था इसके बाद जवाने फाइरिंग में सेना के जवानों ने एक आतंकी को ढेर कर दिया है। लेकिन बाखी बच्चे आतंकी बाहर निकलने पर काम्याब हो गया है। कर आतंकियों से एंकाउंटर के बाद सुरक्षा बलो ने पूरे इलाके की घेरा बंदी कर दी है। आज सुरक्षा बलो ने एक बार फिर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। मारे गया आतंकी के बारे में पताया जा रहा है कि वहां विदेशी हो सकता है। इस आतंकी के पास पास से एक पिस्टल और दो ग्रिनेड बरामद हुए हैं। हाला कि जो फरार आतंकी है उनके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। क्राइम ब्रांच आज रोहित शेखर की पत्नी से पूचताश में जूटी हुई है। खबरों की माने तो रोहित की गर्दन पर उंगलियों के निशान भी मिले हैं। रोहित शेखर तिवारे की मंगलवार को मौत हो गई थी। उन्हें दक्षिन दिल्ली के साकेत इस्थिती मैक्स अस्पताल में शाम करीब पांच बजे लाया गया था। डॉक्टोरों ने उन्हें मृत्य घोशित कर दिया। कॉंग्रिस विधायक ने कहा पी एम मोदी को फांसी पर लटका देना चाहिए। लोगसभा चुनाओं में विवादित बयान का दोरा जारी है। इसी क्रम में 36 गड़ के धरम जैगर विधा, विधान सभा सीट से कॉंग्रेस की विधायक लाल जीत राठिया ने प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को लेकर विवादित बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि पी एम मोदी को फांसी पर लटका देना चाहिए। एक सभा में कॉंग्रेस पिधायक और राइगर सीट से कॉंग्रेस के उम्रीदवार लाल जीत राठिया ने कहा प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को फांसी पर लटका देना चाहिए। नरेंदर मोदी को फांसी पर लटका सके ताकि साजवी में 24 दिन तक भूखा रख सके। उमा भारती को जल समाधी दे सके। तो MNS Newslight की खबर देखने के लिए आज ही Play Store से MNS Hindi एप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद। झाल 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 झाल